देखो, जब गैंट मेथड बोलेगा तो सबसे पहले चार्ट बनाना पड़ेगा। यहाँ पे लिखो यूनिट ऑफ आउटपुट, मतलब कितना यूनिट्स प्रोडक्शन में हुआ है आउटपुट। दिख रहा है सबको?
Yes ma'am.
फिर लिखो टाइम आवर्स लिखो, साथ साथ बनाते जाओ। फिर नेक्स्ट देखो रेट पर आवर लिखो। फिर दिया है डे वेजेस, फिर लिखो बोनस, तो फिर लिखो टोटल वेजेस, और फिर एक बनाना cost per unit. Total wages निकालने हैं एंड कॉस्ट पर यूनिट। देखो यूनिट ऑफ आउटपुट में अब देखो नीचे एक बार, अ, छह बना है, फिर एक बार सात, फिर एक बार बना है आठ और एक बार बना है दस। तो ये यूनिट ऑफ आउटपुट है। टाइम उन्होंने कितना लिया है देखो, स्टैंडर्ड टाइम दिया है क्वेश्चन में, मानक समय आठ घंटे। तो देखो एक ने छह यूनिट्स का प्रोडक्शन किया है लेकिन उसने टाइम लिया एट आवर्स। इसने भी सात यूनिट्स मतलब प्रोड्यूस किया आउटपुट का, लेकिन टाइम लिया इसने भी एट आवर्स, इसने भी एट लिया और इसने एट। तो जो लास्ट वाला था उसने देखो सिर्फ टाइम सेव किया और किसी ने टाइम सेव नहीं किया है, बल्कि जो स्टार्टिंग के दो हैं छह और सात, उन्होंने ज्यादा टाइम लिया है और आउटपुट उन्होंने कम दिया है। किसी को डाउट है यहाँ तक?
No ma'am.
आगे देखो रेट पर आवर कितना चल रहा है, थ्री चल रहा है सब कंडीशंस में। अब डे वेजेस देखो इनका कितने आवर्स काम किया इन्होंने, एट आवर्स। आवर्स के बेसिस पे देंगे देखो एट आवर्स, और जो रेट पर वो भी आवर में दिया है तो यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी फोर, इनका भी डे वेजेस हो जाएगा ट्वेंटी फोर। देखो डे वेजेस सबका ट्वेंटी फोर लेंगे गैंट में। अब आएँगे बोनस पे, इन्होंने टाइम सेव किया नहीं तो कोई बोनस नहीं मिलेगा। फिर इनको देखो टाइम सेव किया नहीं। अब इस पर्सन का देखो जिसने आठ में आठ कंप्लीट किया तो इसको देंगे ट्वेंटी परसेंट ऑफ वेजेस, तो ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी परसेंट निकालो।
Ma'am four point eight zero.
4.80। तो जो स्टैंडर्ड तक पहुंचेगा उसको ही बोनस दिया जाएगा। नेक्स्ट इसमें देखो आगे इसमें, तो अब इसका जो टोटल वेजेस है कितना हो गया यहाँ पे, 28.80 हो गया। और इनके टोटल वेजेस कितने रहेंगे, 24, इसका भी 24 है ना। कॉस्ट पर यूनिट निकालो यहाँ पे कितना आ रहा है cost per unit, per unit ये यूनिट वाला यूनिट से कैलकुलेट करना। ये हमने जो डे वेजेस निकाले थे ये आवर्स बेसिस पे थे, अब पर यूनिट पे निकालना है तो 6 यूनिट है, 24, आ, टोटल वेजेस हैं, तो एक यूनिट कितने का हो जाएगा इसका, 4 रुपए का हो गया, ठीक। और इसमें कितने का हो जाएगा, 3.42 का। और इसमें देखो 28.8 को डिवाइड करो 8 से, 3.6 आएगा। यहाँ तक क्लियर है?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
चलो अब इसमें देखो लास्ट वाला मेन आउटपुट कितना कर रहा है, ये देखो 10 यूनिट्स। आगे इसमें देखो कितना टाइम ले रहा है ये, 8 आवर्स। रेट पर आवर दिया है कितना, 324। तो बोनस बताओ कितना आएगा इसका। देखो जो जिसने पूरा 8 का 8 किया था, तो गैंट में क्या करते हैं, उससे कंपेयर किया जाता है जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करता है। याद रखना, जैसे इसको 8 का दिया गया था और इसने पूरा 8 का 8 में ही किया, तो इसका जो भी पर यूनिट निकलेगा ये बनता है बेस किसके लिए, जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करता है। तो जो इसने 2 यूनिट्स एक्स्ट्रा प्रोड्यूस किया, तो अब देखो इसके लिए कॉस्ट पर यूनिट कितना निकला था, 3.6। तो हम इसके लिए भी 3.6 ही एज्यूम करेंगे, याद रखना। तो, तो जो टोटल वेजेस आएगा यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा चलेंगे, तो जो टोटल वेजेस आएगा इसमें 10, 10 को मल्टीप्लाई करना 3.6 से, तो टोटल वेजेस हो जाएगा आपका 36। तो डे वेजेस इसका बना था 24, इसका टोटल वेजेस बना था 36। तो जो इसका बोनस है वो 36 में से 24 माइनस करेंगे तो आएगा 12। क्लियर है यहाँ तक?
Yes ma'am.
और किसी को कोई डाउट है तो पूछो। देखो, हमेशा याद रखना जो गैंट वाला रहेगा, जिसने जिसको जब स्टैंडर्ड दिया है और स्टैंडर्ड आउटपुट, जब वो उसको मैच कर लेता है स्टैंडर्ड आउटपुट और टाइम को, तो वो बन जाता है बेस। किसके लिए? जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करता है उनके लिए। क्लियर है यहाँ तक सबको? मोनिका, नीतू, पलक, कोई डाउट है किसी को?
Yes ma'am.
No ma'am clear.
Clear है मैम।
क्लियर है?